Hello students, I am Shivani Sharma, your maths educator, and I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास केजी से class 12 plus different competitive exams की तैयारी आप लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो। तो यहाँ ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है और ना ही कोई कूपन कोड परचेज करना है, बस मन लगा के बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को पढ़ाई करनी है। सो class 11 maths स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं chapter number 2 relations and functions की last exercise, that is miscellaneous exercise. तो हम लोग पूरे चैप्टर को एनसीईआरटी बुक से कंप्लीट कर चुके हैं। ये वाली एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गलती से भी मिस नहीं करना है, क्योंकि आपके स्कूल एग्जाम में इस एक्सरसाइज से क्वेश्चंस एज it is पूछे जाते हैं। This is one of the most important exercise. Okay, चलो जी, तो अगर आप लोगों ने पूरा सीक्वेंस में चैप्टर नंबर 2 को फॉलो किया है तो एक बेसिक आइडिया डेवलप हो चुका है कि relations क्या है, Functions क्या है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या है, ऑर्डर्ड पेयर क्या है। ठीक है, एक आइडिया तो हमारे पास आ गया है। ठीक है, तो हम क्वेश्चंस को सबसे पहले रीड खुद से करेंगे और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो एक बार आप क्वेश्चन को पढ़ें, थोड़ा सा लॉजिक लगाएं और उसके बाद इसका सोल्यूशन देखें। तो क्या है ना, ऐसा होगा कि प्रैक्टिस भी हो गया और रिवीजन भी हो गया। ठीक है, चलिए जी, सो I really wish कि आपने क्वेश्चन को रीड कर लिया है। ओके, थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश की है। चलो अब इसका आंसर डिस्कस करते हैं। सो, यहाँ पे मेरे पास जो क्वेश्चन है वो क्या कहता है, the relation F, ये लोग किसकी बात कर रहे हैं, रिलेशन की। आपको कुछ relations गिवन है, क्योंकि रिलेशन में भी डेफिनेशन गिवन होती है। Okay, so relation F is defined by, मेरे पास एक रिलेशन एफ है, उसकी डेफिनेशन क्या है कि f of x is equal to x square है अगर x 0 से 3 के बीच में है। अच्छा, तो x अगर 0 से 3 के बीच में है तो f of x मेरा एक्स स्क्वायर है। अगर मेरा x 3 से 10 के बीच में है तो मेरे f of x की वैल्यू क्या है जी, 3x है। ओके, ठीक है, ये हमने समझा। उसके बाद आगे क्या है, ये तो रिलेशन f हो गया। इसके बाद मेरे पास एक रिलेशन g है और रिलेशन g की डेफिनेशन क्या है कि g of x जो है, अगर मेरा x 0 से 2 के बीच में है तो मेरा g of x बच्चा एक्स स्क्वायर होगा। अगर मेरा x 2 से 10 के बीच में है तो मेरा g of x 3x होगा। डेफिनेशन गिवन है कुछ relations की। ओके, आपको शो करना है कि f एक फंक्शन है परंतु g एक फंक्शन नहीं है। क्या शो करना है आपको कि ये जो रिलेशन f है वो फंक्शन है और g function नहीं है। चलो एक बार, क्योंकि अब देखो लास्ट पे अपन पहुंच चुके हैं relations and functions के। ओके, तो एक बार ना जैसे जैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाएंगे कंसेप्ट्स को भी रिकॉल करते जाएंगे। मैं आप लोगों को बता चुकी हूं कि कोई भी रूल, कोई भी रिलेशन फंक्शन कब होता है। Okay, what is a function, ये हमने बहुत विस्तार में डिस्कस किया है 2.3 के ओवरव्यू में। फंक्शन क्या होता है जी? फंक्शन तो एक रूल होता है जो हमें बताता है कि ए सेट से बी सेट के एलिमेंट कैसे कनेक्टेड है, और साथ में ये बताता है कि भैया पहले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूट सकता। अगर पहले सेट का कोई एलिमेंट खाली छूट गया जिसका कोई इमेज यहां नहीं है, इसका मतलब ये फंक्शन नहीं होगा। प्लस अगर पहले सेट से आपको कोई ऐसा एलिमेंट मिल जाता है जिसकी दो इमेजेस हो रही है, एक का दो हो रहा है, एक एलिमेंट की दो इमेजेस आपको मिल रही है, then also f is not a function. इन दोनों में से कोई एक कंडीशन भी अगर एग्जिस्ट कर जाती है तो फंक्शन नहीं होगा। ये दोनों कंडीशंस नहीं होनी चाहिए, तब भी आपका कोई भी रिलेशन फंक्शन कहलाएगा। ठीक है, क्लियर है सबको? ये तो फंक्शन की डेफिनेशन हो गई। अब मैं बात करती हूँ, मैं अपने एफ ऑफ एक्स को पकड़ती हूँ। मुझे यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की डेफिनेशन ये दी गई थी कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर है जब भी मेरा एक्स किसके बीच में लाई करता है, जीरो से थ्री के बीच में लाई करता है। जीरो से थ्री के बीच में अगर लाई करता है एक्स तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर है। और अगर थ्री से टेन के बीच में लाई करता है तो एफ ऑफ एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है जी, वो थ्री एक्स है। मुझे शो करना है कि एफ मेरा एक फंक्शन है। तो देखो जरा आप थोड़ा सा अपन ना फील लेते हैं इस क्वेश्चन का। आप ये देख रहे हो कि जब भी आपका x, x क्या है, जब भी आपका x जीरो से तीन के बीच में है, क्योंकि देखो यहाँ पे क्लोज्ड इंटरवल क्यों बनाया, क्योंकि ये इक्वालिटी का साइन है, मतलब जीरो भी इंक्लूडेड है, तीन भी इंक्लूडेड है। तो जब भी मेरा x जीरो से तीन के बीच में है तो इसके लिए f ऑफ x की डेफिनेशन क्या है, एक्स स्क्वायर है। तो जीरो से तीन के बीच में प्लस जीरो एंड थ्री, ये जो एलिमेंट्स हैं, जब इनका मैं इमेज निकालूंगी तो डेफिनेटली मुझे यूनिक इमेज मिलेगी। ठीक है, देखो जीरो से तीन के बीच में तो अनंत नंबर है, ठीक है, लेकिन मैं अभी मान लो ये ले रही हूँ zero one two and three, this is my x और यहाँ मुझे मिलता है एफ ऑफ एक्स। मैंने अगर यहाँ जीरो डाला तो एफ ऑफ एक्स क्या मिलेगा, देखो एफ ऑफ एक्स क्या मिलेगा, अगर मैंने यहाँ जीरो डाला, ठीक है, अगर मैंने यहाँ जीरो डाला तो एफ ऑफ जीरो क्या मिलेगा बेटा, जीरो, मतलब जीरो का कनेक्शन तो जीरो से होगा। अगर मैंने यहाँ वन डाला तो इसका कनेक्शन किससे होगा, वन से। अगर मैंने यहाँ टू डाला तो टू का कनेक्शन किससे होगा, फोर से। अगर थ्री डाला तो थ्री का कनेक्शन किससे होगा, नाइन से होगा।
मतलब ये तो श्योर है कि इस वाले सेट का कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटेगा। जीरो से थ्री के बीच में अनंत एलिमेंट है, हमने अभी सिर्फ मोटे मोटे जीरो वन टू थ्री ले लिया, ठीक है, क्योंकि बाकी के जो भी एलिमेंट्स होंगे उनका भी स्क्वायर आपको मिल जाएगा, नो डाउट। इस सेट में तो कोई खाली नहीं छूट रहा है, ठीक है, इस सेट में तो कोई खाली नहीं छूट रहा है और किसी भी एलिमेंट का एक का दो नहीं हो रहा है, एक एलिमेंट की दो इमेजेस आपको नहीं मिल रही हैं, ठीक है, ओके। अब अगर मैं अपना नेक्स्ट थ्री से टेन वाला इंटरवल लेती हूँ, अगर मेरा x बिलोंग करता है क्लोज्ड इंटरवल थ्री से टेन, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे लिखा थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है, नाइन टेन, बहुत सारे नंबर्स होंगे, अभी हमने ये नंबर्स रख लिए यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे क्या मिलेगा, अगर आप देखो फंक्शन एफ ऑफ एक्स क्या है, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स है थ्री एक्स, अगर तीन डालते हो तो आपको नाइन मिलेगा, तीन का कनेक्शन नाइन से है। चार डालोगे तो बेटा कनेक्शन बारह से होगा, पांच डालोगे तो बेटा कनेक्शन पंद्रह से होगा, छह डालोगे तो बेटा अठारह से होगा, एंड सो ऑन। आपको हर एक एलिमेंट का कनेक्शन मिलेगा और ये कनेक्शन कैसा होगा, यूनिक होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो, देखो बाकी कोई भी पॉइंट जीरो से थ्री के बीच में और भी जो अनंत नंबर्स हैं उन सबके तो आपको कनेक्शंस मिलेंगे और कनेक्शंस यूनिक मिलेंगे। जो एक पॉइंट ऑफ डिस्कशन हो सकता था वो था पॉइंट थ्री। एक्स जब तीन है तब फंक्शन की डेफिनेशन ये भी है, एक्स जब तीन है तब फंक्शन की डेफिनेशन ये भी है। तो ऐसा हो सकता था कि तीन पे आपको दो इमेज मिल जाती, परंतु ऐसा नहीं हुआ। जब x मेरा तीन इस वाले इंटरवल में था तब मेरी फंक्शन की डेफिनेशन एक्स स्क्वायर थी, तीन का कनेक्शन तब भी नौ से हो रहा था। और जब मेरा तीन इस वाले इंटरवल में है, तीन से दस वाले इंटरवल में, तब भी, भी मेरे इस तीन का कनेक्शन नौ से हो रहा है। तो अगर मैं एक साथ इस पूरे का ग्राफ भी बनाती हूँ ना, तो मुझे यहाँ पे हर एक एलिमेंट का यूनिक इमेज मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब एफ ऑफ एक्स तो फंक्शन है। अब पेपर में क्या लिखना है वो सुनो, ये तो सिर्फ आप लोगों के लिए था, ठीक है, ये जो समझाने की कोशिश की मैंने डायग्राम से सिर्फ आप लोगों के लिए था। पेपर में क्या लिख कर आओगे, आपको खुद फील हो गया इट इज अ फंक्शन, बस आपको ये लिख देना है क्या, क्लियरली फॉर एवरी एक्स, ठीक है, clearly for every x there exist unique image. मेरे हर x के लिए मुझे यूनिक इमेज मिल रही है, चाहे मेरा x जीरो से तीन के इंटरवल में हो तो उसकी इमेज मिलेगी, चाहे मेरा x तीन से दस के इंटरवल में है तो भी मुझे यूनिक इमेज मिल रही है। यहाँ पे शब्द पकड़ो आप, every and unique image. Every का मतलब क्या है, पहले सेट में कोई भी खाली नहीं छूटने वाला है, सबका कनेक्शन होगा। और यूनिक का मतलब क्या है, सबका कनेक्शन यूनिक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है f of x is a function.
F of x क्या है? एक फंक्शन है, ठीक है। पहले खुद समझ जाओ और फिर लैंग्वेज में लिख के आ जाओ, दैट्स इट। क्लियर है सबको? ये जो है एक फंक्शन है। अब बात करते हैं जी ऑफ एक्स के बारे में। जी ऑफ एक्स की डेफिनेशन क्या है? जी ऑफ एक्स की डेफिनेशन है कि इट इज एक्स स्क्वायर जब मेरा x जीरो से दो के बीच में है। ये एक्स स्क्वायर है जब x आपका जीरो से दो के बीच में है, ठीक है। ये x मतलब ये जो इंटरवल गिवन है ना, ये डोमेन गिवन है। इस केस में डोमेन क्या है? क्लोज्ड इंटरवल जीरो से दस, ठीक है। तो x जो मेरे डोमेन में रखे, for every x which is in domain there exist unique image, therefore it is a function, ठीक है ना। अगर मैं g of x की बात करती हूँ, अगर x जीरो से दो के बीच में है तो डेफिनेशन एक्स स्क्वायर है, दो से दस के बीच में है अगर तो थ्री एक्स है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है x दो से दस के बीच में। अगेन कोई भी रिलेशन फंक्शन कब होता है? जब पहले सेट में कोई खाली ना छूटे और पहले सेट से एक का दो ना हो। In short every element in domain should have unique image, ठीक है, तभी आपका रिलेशन फंक्शन होता है। आप देखो यहाँ पे जीरो से दो के बीच में मेरे हर x के लिए मुझे इमेज मिलेगा, मतलब जीरो से दो के बीच में मुझे एक भी ऐसा x नहीं मिलेगा डोमेन में जिसके लिए कोई कनेक्शन नहीं है, क्योंकि जीरो से दो के लिए भैया डेफिनेशन है कि तुम्हारा कनेक्शन एक्स स्क्वायर से होगा। ओके, साथ में दो से दस के बीच में मेरे जितने भी x होंगे ना वो भी खाली नहीं होंगे, उनका भी कनेक्शन है। कनेक्शन क्या है? थ्री एक्स है। From the definition it is clear that जितने भी x मेरे डोमेन में है उन सब के लिए बेटा इमेज तो है। मतलब ऐसा तो कहीं नहीं दिखेगा हमको कि डोमेन में कोई एक आध एलिमेंट आपका खाली छूट गया, नहीं, क्योंकि देखो ना जो भी x मेरे जीरो से दो के बीच में है उनके लिए ये कनेक्शन होगा एक्स स्क्वायर, आप डालते जाएंगे x आपको नया नया कनेक्शन मिलता जाएगा। दो से दस के लिए भी जो भी आपके x इस डोमेन में रखे उन सब के लिए कनेक्शन है, एंड कनेक्शन की डेफिनेशन है थ्री एक्स, डेफिनेटली आपको कनेक्शन मिल रहा है। ओके, अब क्योंकि देखो जब भी कुछ नहीं बात कर रहे मतलब रियल बात कर रहे हैं। ओके, मतलब ऐसा तो लॉजिक नहीं है, मतलब डोमेन का हर एलिमेंट का कनेक्शन तो है। अब कोई भी रिलेशन फंक्शन कब बन जाता है या फिर व्हाट इज अ फंक्शन, एक रूल है जो ये कहता है कि भैया पहले सेट में कुछ खाली नहीं छूटना चाहिए, तो हाँ इसमें पहले सेट में तो कुछ खाली नहीं छूटेगा, प्लस पहले सेट से एक का दो नहीं होना चाहिए। अब आप जरा यहां देखो, अगर आप x इक्वल टू टू की बात करते हैं ना, डोमेन में रखा मेरा x जो दो के बराबर है, इसके लिए जो g ऑफ x है वो क्या आ रहा है बेटा, यहां पे डालेंगे तो टू का स्क्वायर फोर आ रहा है, मतलब इमेज ऑफ टू इज फोर।
इतना ही नहीं, and for x equal to 2 g of x, क्योंकि x अगर 2 है तो g of x की ये डेफिनेशन भी एप्लीकेबल है। कितना आ रहा है? 6 आ रहा है। तो आपने क्या देखा? आपने ये देखा कि image of 2 is 6 also. मतलब कुछ ऐसा डायग्राम बन रहा है ना, यहाँ 2 बैठा है, 2 का कनेक्शन 4 से भी हो रहा है, 2 का कनेक्शन 6 से भी हो रहा है, एक का दो, एक का दो इज नॉट अ फंक्शन। ठीक है, इसका मतलब क्या लिखोगे आप? Since, since for x equal to 2 there exist two images 4 and 6, therefore g of x is not a function. G of x is not a function. ठीक है, क्लियर है सबको ये बातें? तो ये हो गया, ये फंक्शन है, ये फंक्शन नहीं है। ठीक है, आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लो, यहाँ पे सबका यूनिक कनेक्शन है, सबका कनेक्शन है, यहाँ पे सबका कनेक्शन है परंतु यूनिक नहीं है, तो इसीलिए ये फंक्शन नहीं है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, चले आगे अगले सवाल की तरफ। ओके, तो इसको हटाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन आगे चलते हैं, that is question number 2। Question number 2 बहुत सिंपल है। क्या कहता है कि if f of x is equal to x square है, आप हमें इसकी वैल्यू फाइंड करके दे दो। हमने कहा ठीक है, कौन सी समस्या की बात है, सुनो जी, एफ ऑफ एक्स अगर एक्स स्क्वायर के बराबर है, ठीक है, आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि what is f of 1.1 minus f of 1 divided by 1.1, sorry 1.1 minus 1, ये चाहिए आपको, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ x की जगह पे 1.1 डालो, x की जगह पे अगर आप 1.1 डालोगे तो f of 1.1 मिल जाएगा आपको। आपने यहाँ पे x की जगह पे 1.1 डाला तो f of 1.1 क्या मिलेगा, 1.1 का स्क्वायर मिलेगा, क्योंकि f of x x square के बराबर है। यहाँ पे x की जगह पे 1.1 डालोगे तो इधर भी डालना पड़ेगा, तो f of 1.1 क्या होगा, 1.1 का होल स्क्वायर, तो इसकी जगह पे ये आ गया माइनस एफ ऑफ 1 चाहिए आपको, x की जगह पे 1 डालो तो f of 1 क्या आ रहा है बेटा, 1 स्क्वायर आ रहा है। डिनोमिनेटर में क्या है आपके पास, 1.1 माइनस 1। आप थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करेंगे। हम सब जानते हैं कि a square minus b square क्या होता है, a minus b into a plus b. ठीक है, चलो लगा देते हैं लॉजिक। तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा 1.1 minus 1 into 1.1 plus 1। A square minus b square का फॉर्मूला लगा दिया, a minus b into a plus b divided by क्या लिखा है यहाँ पे, 1.1 माइनस 1।
कैंसिल आउट, क्या मिल रहा है 1.1 प्लस 1, क्या होगा जी इसका एडिशन, इसका एडिशन होगा 2.1। इसके साथ क्वेश्चन नंबर 2 उड़ गया, ठीक है, सिंपल था। चलिए जी, क्या किया बेटा अपन ने, डेफिनेशन है f of x equal to x square, okay. यहाँ पे 1.1 चाहिए, एफ ऑफ 1.1, तो यहाँ पे एफ ऑफ 1.1 एक्स की जगह पे डाल दो, आपको मिल जाएगा 1.1 का स्क्वायर। एफ ऑफ 1 चाहिए, एक्स की जगह पे 1 डालो, तो एफ ऑफ 1 क्या है, 1 स्क्वायर रखा, a square minus b square लगाया, उड़ाया, आपको 2.1 मिल गया। क्वेश्चन 2 हो जाता है कंप्लीट। चलो भैया आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन 3 कहता है कि find the domain of this function, इस फंक्शन की डोमेन बता दो। मैंने कहा फंक्शन बता दो, फंक्शन क्या है, फंक्शन है x square plus two x plus one divided by x square minus eight x plus बारह। ये फंक्शन है, मुझे डोमेन बताना है। चलो भाई डोमेन को एक बार ना रिवाइज करते हैं। क्या आप सब लोगों को याद है व्हाट इज डोमेन? डोमेन होता है किसी फंक्शन एफ ऑफ एक्स की अगर डोमेन चाहिए तो डोमेन क्या है, all possible, all possible values of x for which, all possible values of x for which आपका फंक्शन इज डिफाइंड, वो सभी x की वैल्यूज जिसके लिए आपका फंक्शन डिफाइंड हो। एंड क्योंकि हम 11th 12th में जो फंक्शंस पढ़ते हैं वो रियल फंक्शंस होता है, तो रियल नंबर के सेट में से वो सभी x आपको रखने हैं जिसके लिए आपका फंक्शन डिफाइन हो, और जिसके लिए फंक्शन डिफाइन नहीं है उनको रियल नंबर के सेट में से उड़ा दो, ठीक है। सो ये डेफिनेशन है डोमेन की, all possible values of x for which function is defined. अब फंक्शन इज डिफाइंड का मतलब ये होता है कि यदि आपका function numerator by denominator type का है और आप चाहते हो कि ये फंक्शन डिफाइंड हो, तो यहाँ पे आपको मेक श्योर करना है कि डिनोमिनेटर आपका शून्य नहीं हो सकता, क्योंकि जहाँ डिनोमिनेटर जीरो हुआ वहाँ फंक्शन नॉट डिफाइन हो जाएगा। फिर अगर आपका फंक्शन ऐसा है अंडर रूट कोई एक्सप्रेशन लिखिए, आप चाहते हो कि आपका ये रियल फंक्शन डिफाइन हो, तो आपको ये मेक श्योर करना है कि रूट के अंदर लिखा हुआ expression should be greater than equal to zero. इसके साथ अगर आप चाहते हैं कि one upon under root expression है ये मेरा डिफाइंड हो, मेरा एक मीनिंगफुल फंक्शन हो, तो आपको मेक श्योर करना है कि this expression should be greater than zero. Why not equal to zero? क्योंकि डिनोमिनेटर में शून्य हो गया तो numerator by denominator function will become undefined, और हमको x की वो वैल्यूज चाहिए जिसके लिए मेरा फंक्शन डिफाइंड हो।
ठीक है, ग्रेटर देन जीरो क्यों? क्योंकि अंडर रूट है, नेगेटिव नहीं हो सकता है रूट के अंदर, क्योंकि हम रियल फंक्शंस के बारे में चर्चा कर रहे हैं। रूट के अंदर negative leads to imaginary number. ठीक है, तो ये हो गया आपका डोमेन का concept. Now let us solve this question. मुझे डोमेन फाइंड करनी है फंक्शन की। फंक्शन की डेफिनेशन देखो कैसा है मेरा फंक्शन, फंक्शन का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, फंक्शन है न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर। आप यहाँ पे लिखेंगे क्लियरली, क्लियरली बहुत साफ साफ हमको दिखाई दे रहा है, clearly f of x is not defined, f of x is not defined if denominator जो है इसका ये शून्य हो जाता है। मेरा एफ ऑफ एक्स अनडिफाइंड हो जाएगा, नॉट डिफाइन हो जाएगा अगर डिनोमिनेटर मेरा शून्य हो जाएगा। तो मुझे वो x चाहिए जिसके वजह से मेरा डिनोमिनेटर शून्य हो रहा है, और उन x को मैं रियल नंबर की फैमिली से गायब कर दूंगी तो मुझे इस फंक्शन का डोमेन मिल जाएगा। Okay, now let us find वो x जिसके लिए मेरा x square minus eight x plus बारह इक्वल टू जीरो हो रहा है। कैसी इक्वेशन है ये? It is a quadratic equation. How to solve quadratic equation? बहुत सारे मेथड हैं आपके पास, इसमें से एक मेथड है स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। आओ फटाफट मिडिल टर्म्स को स्प्लिट करते हैं। वो बारह है ना जी, तो कैसे करें, बारह के फैक्टर्स निकाल लो आप, तो आपको दो और छह भी मिल जाएगा। ठीक है, तो इसको आप लिखोगे this is x square minus six x, ठीक है, माइनस टू एक्स प्लस बारह इक्वल टू जीरो। बारह के फैक्टर्स निकालोगे तो क्या आएगा, टू सिक्स सा, टू थ्री सा, थ्री वन सा। ठीक है, देखो यहाँ पे कैसे किया, दिस इज बारह, टू सिक्स सा ट्वेल्व, टू थ्री सा सिक्स, थ्री वन सा थ्री। सो ये टू टू थ्री आ रहा है, इसमें से मैंने इसका पेयर बनाया और एक एक ये रख लिया अकेला। थ्री टू सा सिक्स, छः और दो अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूंगी तो मुझे माइनस एट मिल जाएगा, छः और दो का मल्टीप्लिकेशन करूंगी तो मुझे बारह मिल जाएगा। ऑल गुड, मैंने सही तरीके से फैक्टराइज किया है। आओ जरा एक्स कॉमन लेते हैं, तो यहाँ से अगर x कॉमन लोगे तो बेटा ये x माइनस सिक्स होगा, यहाँ से माइनस टू कॉमन लिया तो ये x माइनस सिक्स है and this is equal to zero. तो यहाँ से हमको समझ में आ रहा है कि x माइनस टू है और x माइनस सिक्स है, ब्रैकेट्स को कलेक्ट किया, जीरो से इक्वेट किया, तो यहाँ से आपको x की वैल्यू दो मिल रही है और छः मिल रही है। तो डिनोमिनेटर में अगर मेरी x की वैल्यू दो या छह हो जाती है तो मेरा डिनोमिनेटर शून्य हो जाएगा, और अगर डिनोमिनेटर मेरा शून्य हो गया तो फंक्शन मेरा नॉट डिफाइन हो जाएगा। परंतु डोमेन क्या कहता है, वो इनपुट डालिए अपने फंक्शन में जिसके लिए आपका फंक्शन डिफाइन रहे। तो मैंने वो इनपुट निकाल लिए जिसकी वजह से मेरा फंक्शन नॉट डिफाइन हो रहा है। अब इन इनपुट को अपने रियल नंबर की फैमिली से उड़ा दीजिए, आपको इसका डोमेन मिल जाएगा। तो आप यहाँ लिख लेंगे कि भैया जो डोमेन है आपके एफ ऑफ एक्स का वो क्या है? सारे रियल नंबर्स हैं except set containing two and six element, इसको सेट में लिखते हैं, ठीक है। तो दो और छह को छोड़ के बाकी एंटायर रियल नंबर का collection family is going to be its domain. आप कुछ भी डाल दो, नॉट डिफाइन नहीं होगा। I hope question number three clear है, ऑल गुड। आगे चले, चलो बेटा आगे देखते हैं अपना अगला सवाल, that is question number four. Question number four में आपको डोमेन एंड रेंज निकालना है रियल फंक्शन एफ का, which is defined by f of x. देख लो फंक्शन कैसा है बेटा आपका, रियल फंक्शन है, मतलब डोमेन एंड कोडोमेन दोनों या तो रियल नंबर्स है या तो सबसेट है रियल नंबर्स के, ठीक है, इन शॉर्ट रियल नंबर्स है। चलो डोमेन तो हमने डिस्कस कर लिया है, रेंज भी मैं आपको रिवाइज करवा दूंगी एक बार, पहले इसकी डोमेन निकालते हैं। यहाँ पे जो मेरा रियल फंक्शन है it is f of x is equal to under root के अंदर x माइनस वन, ठीक है जी। डोमेन चाहिए मेरे को, तो डोमेन क्या होता है? डोमेन क्या होता है अभी हमने डिस्कस किया था। डोमेन होता है all possible values of x for which आपका फंक्शन डिफाइंड है। यदि function numerator by denominator type का आप चाहते हो आपका फंक्शन डिफाइन हो तो denominator should not be zero. अगर फंक्शन अंडर रूट एक्सप्रेशन है तो भैया आप चाहते हो कि आपका फंक्शन डिफाइंड हो, मीनिंगफुल हो, कोई वैलिड फंक्शन हो, तो this expression should be greater than equal to zero. Now let's go to our question. हमारे पास जो फंक्शन है वो कैसा है, अंडर रूट के अंदर एक एक्सप्रेशन है। अगर आप चाहते हो कि आपका फंक्शन डिफाइंड हो, for f of x to be defined, अगर आप चाहते हो कि भैया आपका फंक्शन डिफाइंड हो और f of x to be defined, आपको क्या मेक श्योर करना है कि रूट के अंदर लिखा हुआ एक्सप्रेशन या तो शून्य हो जाए या तो शून्य से बड़ा हो जाए। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे? ये माइनस वन वहां शिफ्ट कर दो तो आपको मिलेगा x greater than equal to one. Basically पता है इन इनइक्वालिटीज को कैसे सॉल्व करते हैं, आपका एक पूरा चैप्टर है, उस चैप्टर में आप ये देखोगे, लेकिन मैं अभी आपको ना एक हल्का सा आइडिया दे देती हूँ, ठीक है। दोनों तरफ प्लस वन करते हैं, माइनस वन को उठा के वहां ले जाने की जगह क्या करते हैं, दोनों तरफ प्लस वन करते हैं। यहाँ प्लस वन करोगे ये गायब हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ रही है बेटा, x की वैल्यू आ रही है greater than equal to one. तो आपका ये फंक्शन डिफाइंड होगा वो सब x के लिए, उन सब x के लिए आपका ये फंक्शन डिफाइन है जहां पे मेरा x वन है या तो वन से बड़ा है। अब वन से बड़ा है तो कितना बड़ा है, since we are dealing with real functions तो भैया इन्फिनिटी तक, where infinity is never included in the bracket. Okay, so one से इन्फिनिटी के बीच में इंक्लूडिंग वन आप कोई भी x ले लो, उस x का इनपुट अगर इस f of x में करोगे तो आपका ये फंक्शन डिफाइन होगा। तो इसका जो डोमेन है इसका जो डोमेन है आपके एफ ऑफ एक्स का, domain of f of x वो क्या आ रहा है? Domain of f of x आ रहा है क्लोज्ड इंटरवल वन से इन्फिनिटी। ओके, इन्फिनिटी में ओपन ब्रैकेट बनाओगे क्योंकि infinity is not included, right? So closed interval one से इन्फिनिटी। आप इस इंटरवल का कोई भी पॉइंट यहाँ पे डाल दो, आपका फंक्शन डिफाइन होगा। वन डालोगे शून्य मिल जाएगा, वन पॉइंट वन डालोगे पॉजिटिव ही मिलेगा, function is going to be defined. तो डोमेन तो हमको मिल गया वन से क्लोज, क्लोज्ड इंटरवल वन से इन्फिनिटी, ठीक है। Now let's talk about range. इसका रेंज क्या है? हमेशा याद रखना जब भी रेंज निकालते हैं तो डोमेन का भी, डोमेन की भी भूमिका होती है उसमें, ठीक है। डोमेन को भी हमको एक बार देखना होता है क्योंकि रेंज का मतलब होता है पॉसिबल आउटपुट जो आपको मिलता है जब आप इनपुट उसमें डालते हो, एंड इनपुट इज डोमेन। तो जब आप इनपुट अपने फंक्शन में डाल रहे हो तो क्या पॉसिबल आउटपुट आपको मिलता है, that is known as range, ठीक है। अब रेंज फाइंड करने के लिए कुछ स्टेप है। स्टेप नंबर वन ये कहती है कि आप अपने एफ ऑफ एक्स को रिप्लेस कर दो y से। तो मेरा जो एफ ऑफ एक्स है मैं उसको रिप्लेस करूंगी y से, तो ये बन जाएगा y is equal to under root के अंदर x minus one. अब क्या करो मैम, स्टेप नंबर वन ये है कि एफ ऑफ एक्स को y रख दो। स्टेप नंबर टू ये कहती है कि आप अपने x को इन टर्म्स ऑफ y बनाओ। अब ये x तो बेचारा रूट के अंदर फंसा है तो रूट को उड़ाओ। कैसे उड़ाओगे? रूट को उड़ाना है तो दोनों तरफ स्क्वायरिंग करोगे तब रूट उड़ेगा, ठीक है। तो दोनों तरफ कर दो squaring. So y square is equal to x minus one, ठीक है। अब x को अकेला करना है, इसको यहां शिफ्ट कर लो आप। So this is y square plus one is equal to x, ठीक है। आप यहाँ पे क्या देख रहे हो कि y square plus one equal to x आपके पास आ गया, ओके। अब यहाँ जो आपका x है वो कैसा है, ग्रेटर देन इक्वल टू वन है, राइट। और y square plus one क्या है, x है, और x क्या है, ग्रेटर देन इक्वल टू वन है। तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं क्या कि y square plus one, right, y square plus one is greater than equal to one. X greater than equal to one है, x आपका y square प्लस वन है, तो क्या y square plus one greater than equal to one होगा? डेफिनेटली होगा। अब एक काम करते हैं, दोनों तरफ माइनस वन कर दो, या फिर इस प्लस वन को उठा के वहां ले जाओ तो वो माइनस हो जाएगा। So this is y square greater than equal to zero, ऐसा आ रहा है। वाई स्क्वायर कैसा आ रहा है, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आ रहा है। और अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे X minus one, अगर आप चाहते हैं कि आपका फंक्शन डिफाइन हो तो x minus वन कैसा है, greater than equal to zero है, और x minus one यहाँ पे रखा जाएगा, मतलब ये क्वांटिटी कैसी है, पॉजिटिव है, ठीक है। इसका मतलब जो f ऑफ x है वो कैसा है, पॉजिटिव है। मेरा y स्क्वायर अगर greater than equal to zero है तो क्या मैं ऐसा नहीं कह सकती हूँ कि मेरा y greater than equal to zero है? डेफिनेटली कह सकती हूँ। और रेंज क्या होता है, रेंज आपको पता चल जाता है y की वैल्यू से, क्योंकि रेंज इज आउटपुट एंड मेरा आउटपुट क्या है, f of x। F of x का मतलब क्या होता है, y। तो मेरा y क्या है, greater than equal to zero. तो इसका जो पॉसिबल आउटपुट आएगा, यहाँ लिख देती हूँ, इसका जो पॉसिबल आउटपुट आएगा that is greater than equal to zero, मतलब ज़ीरो इंक्लूडेड है, लेकिन कितना बड़ा ज़ीरो से, अनंत तक। तो आप लिखेंगे ज़ीरो से इन्फिनिटी, एंड इन्फिनिटी को लिखते हैं अपन लोग हमेशा ओपन ब्रैकेट में। तो इसका रेंज क्या आ रहा है, इसका रेंज आ रहा है zero closed interval, infinity open interval में। क्या ये हमको समझ में आया? डोमेन निकाल लिया ना आपने, तो रेंज निकालते वक्त डोमेन के आप काफ़ी हेल्प लेते हो। रेंज निकालने के लिए जो पहली स्टेप होती है वो ये होती है कि एफ ऑफ एक्स को बेटा y से रिप्लेस करो, उसके बाद x in terms of y बना लो। x in terms of y बनाया यहाँ तक। अब क्या करें, बैठ के सोच रहे थे, फिर हमने देखा यार x तो ग्रेटर देन इक्वल टू वन है और ये भी तो मेरा x है, तो ये भी greater than equal to one होगा। इसको सिंप्लीफाई किया, y square greater than equal to zero आ रहा है, और इसको देखोगे तो येस y आपका कैसा है, greater than equal to zero है, एंड y ही तो आपका आउटपुट है, तो आउटपुट क्या है, क्लोज्ड इंटरवल ज़ीरो से इन्फिनिटी। तो ये इसकी रेंज बन जाती है। आई होप ये क्वेश्चन क्लियर है। ओके, सो रेंज का मतलब होता है पॉसिबल आउटपुट। अब आ जाते हैं अगले सवाल पे। यहाँ पे भी आपको डोमेन एंड रेंज निकालना है अपने रियल फंक्शंस की। जो भी फंक्शंस पढ़ रहे हो सबके सब रियल फंक्शंस हैं, ठीक है। डोमेन एंड रेंज निकालिए रियल फंक्शंस की। फंक्शन डिफाइन है f of x is equal to modulus x minus one. मेरा फंक्शन कैसा है, रियल फंक्शन है, मतलब इसका डोमेन भी रियल नंबर है, कोडोमेन भी रियल नंबर है, ठीक है। Okay, so f of x क्या है, modulus of x minus one. अब मुझे इस फंक्शन की ना डोमेन चाहिए। बेटा डोमेन का मतलब क्या होता है, वो सभी x की पॉसिबल वैल्यूज जिसके लिए आपका ये फंक्शन डिफाइंड रहे। न्यूमरेटर में बैठा है बेचारा ये फंक्शन, ठीक है, इसको तो कोई समस्या, दुख, तकलीफ, परेशानी है ही नहीं जिंदगी में, राइट। आप रियल नंबर की फैमिली में से कोई भी रियल नंबर डाल दो इसमें, ये डिफाइन ही रहेगा। तो इसका डोमेन क्या है, set of all real numbers. Set of all real numbers को डिनोट करते हैं कैपिटल आर से। तो आप इसमें कुछ भी इनपुट कर दो, रियल नंबर के सेट में से आप कोई भी x यहाँ इनपुट करोगे ये डिफाइन ही होगा। मतलब ये हर रियल नंबर के लिए क्या है, डिफाइन है। इसका मतलब इसका डोमेन क्या है, आर है। अब बात करते हैं रेंज की।
रेंज की बात करें, रेंज का मतलब है आउटपुट, पॉसिबल आउटपुट जो आपको इनपुट डालने पे मिलता है। F ऑफ एक्स को ही हम लोग प्यार से कहते हैं y, so y is equal to f of x is equal to modulus x minus one मेरे पास है। डोमेन क्या है? जब भी रेंज निकालते हो डोमेन की भूमिका होती है, ठीक है। डोमेन क्या है? All set of real numbers. Now real number is a very big family of numbers. इसके अंदर पॉजिटिव, नेगेटिव, फ्रैक्शन, जीरो सब कुछ टाइप का नंबर होता है, मतलब रैशनल एंड इरैशनल का पूरा कॉम्बो होता है आपका रियल नंबर्स। तो मैं इसमें एंटायर रियल नंबर्स को जब इनपुट करूंगी ना, तो मुझे जो आउटपुट मिलेगा वो कैसा मिलेगा, अगर ये मैंने जान लिया तो मेरे को रेंज पता चल जाएगा, क्योंकि रेंज तो आउटपुट होता है। अब हम सब जानते हैं कि मॉडुलस फंक्शन की तरह ही हमको ज़िंदगी में होना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव। आप भैया इसमें पॉजिटिव नंबर डालो तो भी पॉजिटिव ही होगा, आप इसमें नेगेटिव डालो तो भी पॉजिटिव होगा। यानी the output of output of modulus function is always positive. लेकिन पॉजिटिव क्या? पॉजिटिव रियल नंबर, क्योंकि आप इसका जो डोमेन देख रहे हो वो क्या है? रियल नंबर है। आप इसमें कोई भी रियल नंबर डालो आपको पॉजिटिव रियल नंबर ही मिलेगा, ठीक है। सो इसका जो रेंज है, रेंज क्या होगा इसका? Range is positive set of positive real number, set of positive, set of positive real number इसका आपको रेंज मिलेगा। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, आई होप ये क्लियर है। Domain is R, range is non negative real number या फिर set of positive real number, ठीक है। सो पॉजिटिव रियल नंबर लिखो या फिर नॉन नेगेटिव रियल नंबर लिखो, एक ही बात है। So non negative real number, जो भी रियल नंबर होगा वो नेगेटिव नहीं होगा। तो रेंज क्या है? नॉन नेगेटिव रियल नंबर। इसके साथ क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। चलिए जी, अब आते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अच्छा क्वेश्चन है ये। आपके पास एक फंक्शन है, फंक्शन के अंदर ये ऑर्डर्ड पेयर गिवन है। अच्छा, एक बात हमेशा याद रखना, अगर कोई फंक्शन के अंदर आपको इस तरीके से कोई ऑर्डर्ड पेयर मिलता है ना, तो हमेशा याद रखना जो ये पहला वाला है ये x होता है और जो दूसरा वाला है वो f ऑफ x होता है, और f ऑफ x को ही प्यार से y कहते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे क्या लिखा है कि आपके पास कोई f है, f एक फंक्शन है। यहाँ पे फंक्शन किस तरीके का है कि इस फंक्शन के अंदर ऑर्डर्ड पेयर है x comma x square upon one plus x square type का, सच that जो x है वो बिलोंग करता है रियल नंबर के परिवार में। And this is a function from R to R, R से आर की तरफ जाता हुआ ये एक फंक्शन है। आपको इस फंक्शन की रेंज बताना है। So what is range? Range is the possible output जो आपको मिलता है पॉसिबल इनपुट डालने के बाद, ठीक है। आपको इसकी रेंज बताना है।
अब अगर आप इस क्वेश्चन को देखो तो मैंने अभी जस्ट आपको बताया रेंज में हम क्या करते हैं, एफ ऑफ एक्स की जगह पे y रख देते हैं। Now what is my f of x? पहला x है तो ये दूसरा वाला क्या होता है बच्चे, एफ ऑफ एक्स होता है। तो इस क्वेश्चन में मेरे पास जो एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, x square upon one plus x square, ये इसका एफ ऑफ एक्स है। ठीक है, कभी भी फंक्शन में अगर आपको ऐसा ऑर्डर्ड पेयर मिलता है ना तो याद रखना पहला वाला x होता है, दूसरा वाला एफ ऑफ एक्स होता है। तो यहाँ पे x comma x square upon one plus x square था, तो x square upon one plus x square f of x हो जाएगा। ठीक है, ओके। रेंज फाइंड करने की जो पहली स्टेप है वो पहली स्टेप क्या है कि एफ ऑफ एक्स को आप y रख दो, तो हमने एफ ऑफ एक्स को y रख दिया। ठीक है जी, इसका डोमेन क्या है? इसका डोमेन तो सेट ऑफ रियल नंबर्स है, सारे real numbers as a input ये ले सकता है। जब सारे रियल नंबर्स में इनपुट डालूंगी तो मुझे आउटपुट क्या मिलेगा, मुझे वो जानना है। ठीक है, ओके, तो एफ ऑफ एक्स की जगह पे y रखा। अब आप इसको x in terms of y बना लो। Step number two, x in terms of y। तो ये बनाने के लिए इसको यहाँ शिफ्ट करो तो y बन जा y plus y x square is equal to x square. X in terms of y बनाना है आपको, ठीक है, इसको उठा के यहाँ ले जाओ तो ये बनेगा y is equal to x square minus y x square. इसमें से एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लो तो आपको मिलेगा y is equal to x square common लिया, this is one minus y। इसको ध्यान से देखना अभी आप लोग, तो ये क्या बनेगा जी, ये डोमेन हटा देती हूँ मैं अब यहाँ से, ये क्या बन जाएगा देखो जरा, इसको डिनोमिनेटर में लेकर आ जाओ, सो दिस इज y, ये है y अपॉन क्या लिखा है one minus y, y upon one minus y is equal to x square. Check करो एक बार, यहाँ तक सब चेक कर लो। इसको यहाँ ले गए तो y plus y x square equal to x square, इसको उठा के वहां ले गए, एक्स स्क्वायर कॉमन लिया, one minus y, one minus y को डिनोमिनेटर में आप लेकर आ गए। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके का मिल रहा है। अब मेरी बात सुनो, आप जानते हो कि x कहाँ बिलोंग करता है, रियल नंबर में। ठीक है, x बिलोंग करता है रियल नंबर में, इट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव। किसी भी नंबर का स्क्वायर जिंदगी में हमेशा पॉजिटिव होता है, शून्य हो सकता है या फिर पॉजिटिव होगा। इसका मतलब ये है कि clearly without a shadow of doubt हम ये जानते हैं क्लियरली हमारा जो एक्स स्क्वायर है it is greater than equal to zero.
परंतु एक्स स्क्वायर तो ये है, इसका मतलब ये हुआ कि y upon one minus y भी कैसा होगा, greater than equal to zero होगा। अब अगर मुझे वो y पता चल गए ना जिसके लिए ये expression greater than equal to zero है, प्लस एक बार डोमेन पे नजर डाल लेंगे अपन, डोमेन कैसा है, तो हम इसका पॉसिबल आउटपुट आपको बता सकते हैं। ठीक है, क्लियर है सबको? तो रेंज बताते वक्त ना आपको बहुत ही ज़्यादा एकदम ना विजिलेंट होना होता है, आपको एक एक चीज़ देखनी होती है। आपने y बना लिया, y की वैल्यूज़ निकाली, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने जो y की वैल्यूज़ निकाली वो ही रेंज होगी। आपको एक बार डोमेन को, एक बार जाके अपने फंक्शन की डेफिनेशन को भी देखना होता है कि आखिरकार फंक्शन की डेफिनेशन क्या है, उसके अकॉर्डिंग फिर आप देखना कि ये जो y की वैल्यूज आई है ये रेंज है भी या नहीं है। ठीक है, क्योंकि range is possible output, right? Okay, चलो अब वो y मुझे कैसे मिलेगी जिसके लिए मेरा ये entire y upon one minus y greater than equal to zero होगा। तो एक काम करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए ना मेरे पास एक आइडिया है, और आइडिया क्या है, हम तो भैया मैथ्स वाले हैं, है ना। अब मैथ्स वालों को डायरेक्ट इक्वेशन ऐसे दोगे सॉल्व करने में तो मजा तो आएगा नहीं। हम क्या करेंगे, हम इसमें कुछ ऊपर नीचे मल्टीप्लिकेशन करेंगे। क्या मल्टीप्लिकेशन करेंगे, मैं ऊपर भी वन माइनस वाई का मल्टीप्लाई कर रही हूँ और मैं यहाँ डिनोमिनेटर में भी वन माइनस वाई का मल्टीप्लिकेशन कर रही हूँ, and this is greater than equal to zero. ठीक है, कुछ गलत हुआ क्या? अगर y upon one minus y greater than equal to zero है तो क्या ये quantity greater than equal to zero नहीं होगी? मैम डेफिनेटली होगी, आपने जो मल्टीप्लाई किया वो ही डिवाइड किया। परंतु मैम क्या मजा क्या आ गया ये करने पे, आओ बताती हूँ आपको, सुनो जरा। यहाँ पे this is y one minus y और ये क्या है, this is one minus y का होल स्क्वायर और ये है greater than equal to zero. Denominator आपका जिंदगी में हमेशा कैसा होगा जी, वन माइनस वाई का होल स्क्वायर कर दिया मैंने, डिनोमिनेटर हमेशा जिंदगी में कैसा होगा, square of any number is positive. तो हमको कोई समस्या ही नहीं है। डिनोमिनेटर जो हमको थोड़ा सा ना भी तकलीफ दे रहा था हमने उसको चुप कर दिया। डिनोमिनेटर वन माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया and square of any number is always positive. अब अगर इस एंटायर एक्सप्रेशन को greater than equal to zero होना है तो सब कुछ किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, सब कुछ डिपेंड कर रहा है न्यूमरेटर में लिखे इस एक्सप्रेशन के ऊपर, क्योंकि अगर ये एंटायर एक्सप्रेशन पॉजिटिव हो जाती है तो positive upon positive is positive. ठीक है, अगर ये एंटायर एक्सप्रेशन न्यूमरेटर की नेगेटिव हो जाती है तो नेगेटिव बाय पॉजिटिव नेगेटिव हो जाता है। तो अगर आपको पता करना है कि y की किस वैल्यू के लिए ये पूरा एक्सप्रेशन मेरा पॉजिटिव हो रहा है तो हमको पूरा ध्यान किसके ऊपर रखना है, न्यूमरेटर के ऊपर, क्योंकि डिनोमिनेटर तो हमारा पॉजिटिव है।
तो हम बेसिकली क्या करने जा रहे हैं, हम वो y की वैल्यू ढूंढने जा रहे हैं जिसके लिए ये greater than equal to zero होगा। डिनोमिनेटर तो बेटा शून्य हो नहीं सकता है क्योंकि नॉट डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। तो हमको न्यूमरेटर में वो y तलाश करना है जिसके लिए पॉजिटिव हो जाए, और ये फाइंड करने के लिए मैंने आपको कंसेप्ट ओवरव्यू ऑफ 2.3 में सिखाया है कि जो भी ये है इसको चुपके से रफ वर्क में ले जाओ और इनको शून्य से इक्वेट करके y की वैल्यूज निकाल लो। तो y जीरो आ रहा है और y की वैल्यू वन आ रही है। अब जीरो और वन जो आया है इसको आप नंबर लाइन पे बना लो, this is zero, this is one. बच्चा बच्चा जानता है लेफ्ट में माइनस इन्फिनिटी है, राइट में प्लस इन्फिनिटी है। आप देख सकते हो कि जीरो एंड वन ने इस एंटायर नंबर लाइन को तीन सेक्शंस में डिवाइड किया है। एक है माइनस इन्फिनिटी से जीरो, एक है जीरो से वन और एक है वन से इन्फिनिटी, ठीक है। अब मुझे इसमें से वो इंटरवल को उठाना है जहां पे मेरा ये एक्सप्रेशन कैसा हो, पॉजिटिव हो या फिर शून्य हो, ठीक है। तो वो एक्सप्रेशन, वो इंटरवल कौन सा होगा जहां पे ये एंटायर एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगी। तो मैं एक काम करती हूँ, चेक कर लेती हूँ कैसे। माइनस इन्फिनिटी एंड जीरो के बीच में कोई एक नंबर उठा लो। माइनस इन्फिनिटी एंड जीरो के बीच में बेटा एक नंबर होगा, सपोज माइनस वन। माइनस वन को यहां पे डाल के चेक कर लो, इन y में माइनस वन डाल के चेक करो, ये minus one into one minus minus one, मतलब minus one into positive, this is equal to negative, यानी इस इंटरवल में तो ये नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। जीरो से वन के बीच में चेक कर लो कि y into one minus y का साइन क्या आ रहा है। तो जीरो से वन के बीच में बच्चे जीरो पॉइंट फाइव होगा एक नंबर, zero point five, right. Zero point five यहाँ डालोगे दिस इज पॉजिटिव, 0.5 यहाँ डालोगे तो बच्चे वन में से 0.5 को माइनस करोगे तो वो भी पॉजिटिव होगा, and positive into positive is positive, तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा। वन से इंफिनिटी के बीच में सपोज मैंने एक नंबर उठा लिया टू, अगर मैं टू को यहाँ पे डालती हूँ तो this is two and this is one minus two, तो टू तो पॉजिटिव है and this is negative, positive into negative तो नेगेटिव होता है, तो ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। इसका मतलब आपको कौन सा इंटरवल लेना है, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, जीरो से वन एंड वन से इन्फिनिटी में कौन सा इंटरवल पिक करना है। आपको वो इंटरवल पिक करना है जहां पे ये quantity greater than equal to zero आई है, और वो इंटरवल है आपका जीरो से वन के बीच वाला, इंक्लूडिंग जीरो एंड वन, ठीक है। इसका मतलब आपका जो ये y है ना, this y belongs to closed interval zero to one, ठीक है, क्योंकि जीरो भी ले सकते हैं, वन भी ले सकते हैं, उस पर शून्य हो जाएगा। मतलब मेरे को y की वैल्यू तो पता चल गई। अब क्या यही मेरा y रेंज है, ये मुझे कंफर्म करना है, ठीक है। तो ये कंफर्म करने के लिए मैं जाऊंगी अपने फंक्शन की डेफिनेशन पे।
क्या इस फंक्शन की डेफिनेशन में अगर हम x belongs to R में से कुछ भी डालेंगे तो क्या हमको आउटपुट 0 से 1 के बीच में ही मिलेगा? आप यहाँ पे इसको ज़रा एनालाइज करो और फिर बताओ क्या हमारा जो y की वैल्यू आई है वो ही रेंज है। एनालाइज करिए एक बार, क्या आ रहा है अपने पास range. Close interval 0 to 1 हमने कहा है ना। देखो जी, हम कुछ भी x डालें यहाँ पे, राइट right, हम कुछ भी x अगर यहाँ डालते हैं तो फॉर एग्जाम्पल अगर हमने x 0 डाला तो ये 0 हो जाएगा। अगर x हमने माइनस वन डाला तो this is one upon one plus one two, one डालोगे तो भी आपको वन अपॉन टू, ठीक है। क्या आपको वन मिलेगा कभी इसमें? चेक तो करो। और ऊपर से एक बात तो सुनो, हमने कहा क्लोज इंटरवल 0 टू 1, अगर आप वन ले लेते हो, ठीक है, अगर आपने वन ले लिया तो ये जो क्वांटिटी है आपकी यहाँ पे इधर, वो क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइन हो जाएगा। आप वन को नहीं ले सकते हो, ठीक है, आप वन को नहीं ले सकते। यहाँ पे आप y की जगह पे वन नहीं ले सकते। हमने क्लोज इंटरवल 0 टू 1 कहा, जीरो भी क्लोज इंटरवल में, वन भी क्लोज इंटरवल में, परंतु मैं आपसे कह रही हूँ आप वन को नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि अगर आपने वन को लिया तो डिनोमिनेटर में भी तो है, यहाँ पे अगर वन आ गया, देखो जीरो समस्या नहीं है, अगर यहाँ पे वन आ गया तो ये नॉट डिफाइन हो जाएगा, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं हो सकता है। वन को रखने पे मेरा डिनोमिनेटर नॉट डिफाइन हो रहा है, तो तुमको सारी कंडीशंस देखनी होती है। सब कुछ एनालाइज करने के बाद अपने फंक्शन की तरफ आप जाइए, फंक्शन को देखो, क्या मुझे इस फंक्शन का आउटपुट इसी इंटरवल में मिलेगा? Closed interval zero comma one, open interval, zero डालोगे जीरो मिलेगा, वन तो नहीं मिलने वाला आपको कभी भी, ठीक है। सो ये आपका रेंज हो गया। सो इसका रेंज क्या है, सब कुछ एकदम एनालाइज करके देखो, थोड़ा सा ना, थोड़ा सा आपको रेंज पे वर्क करना पड़ेगा, एक एक चीजें आपको अच्छे से देखना होगा। तो यहाँ पे रेंज क्या आ रहा है, यहाँ पे रेंज आ रहा है closed interval zero to one. Why not one? One को क्यों इंक्लूड नहीं कर रहे? क्योंकि यार वन को इंक्लूड किया तो नॉट डिफाइन हो जाएगा, समस्या ही समस्या खड़ी हो जाएगी। सब कुछ देख के फिर आंसर देना है आपको, ठीक है। इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट लो, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अपन चलेंगे अपने अगले सवाल की तरफ, ठीक है। So range is closed interval zero comma one open interval, ठीक है। तो यहाँ पे इसको इंक्लूड नहीं करेंगे अपन, क्यों नहीं करेंगे, सारे सवाल मिल गए। इधर तो कोई दिक्कत नहीं थी, परंतु अपने वास्तविक फंक्शन को तो देखो, यहाँ पे आपको पूरा देखना है, it should be greater than equal to zero. यहाँ पे तो सब ठीक था, वन ले रहे थे कोई दिक्कत नहीं था, परंतु जब अपने इस ओरिजिनल फंक्शन को देखोगे तो वन रखने पे नॉट डिफाइन हो रहा है, इसलिए वन को उड़ा दिया। Y की वैल्यू हमेशा रेंज नहीं होती है, Y जो भी आया है उसके बाद देखो उसमें से किसको गायब करना है, किसको उड़ा देना है आपको, तो वो देखने के लिए आप अपने फंक्शन की डेफिनेशन प्लस आपका जो भी यहाँ पे फंक्शन बना था उसको आपको देखना होता है, ठीक है। सब कुछ अच्छे से एनालाइज करके फिर फाइनल आंसर देना है। I wish ये क्वेश्चन क्लियर है, पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे स्टार मार्क बना लो और अच्छे से सॉल्व करना। अब आते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर सेवन। इन क्वेश्चंस को तो आप लोग उड़ाने वाले हो, तो चलो उड़ाते हैं इन क्वेश्चनों को। यहाँ पे मेरे पास एक फंक्शन f और g है जो r से r की तरफ जाता है। इसका मतलब ये है कि f is a function from R to R and g is also a function from R to R. साथ में ये गिवन है कि f of x की जो डेफिनेशन है it is x plus one और जो हमारे g of x की डेफिनेशन है this is two x minus three. आप हमें बता दो कि what is f plus g। हमने कहा यार f plus g पता है क्या होगा, f of x में g of x को जाके ऐड कर दो, ठीक है। तो f plus g क्या होगा, f of x में g of x को ऐड कर दो। तो f of x क्या है मेरे पास, x plus one, g of x क्या है मेरे पास, टू एक्स माइनस थ्री। तो कितना आ रहा है जी, टू एक्स प्लस एक्स क्या होगा, three x, one minus three क्या होगा, माइनस टू। तो ये आ रहा है f plus g, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो पहले इसका, ठीक है। तो I hope ये वाला क्वेश्चन क्लियर है, राइट। आप यहाँ पे ऐसा x लिख देना पहले, क्योंकि f of x आया ना, ये f plus g of x आया थ्री एक्स माइनस टू। अब आपको चाहिए यहाँ पे f minus जी, तो f minus जी कैसे मिलेगा बेटा, f minus g of x, this is basically f of x minus g of x। आपके पास f of x क्या है, आपके पास f of x है x plus one. आपको सब्ट्रैक्ट करना है g of x, क्योंकि g of x में दो टर्म्स है, सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, ब्रैकेट बना लेना, ये ऐसा आपने ब्रैकेट बनाया, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है, x plus one minus two x plus three, कितना आ रहा है ये, this is x plus one minus two x plus three, ठीक है। क्या मिलेगा आपको, माइनस एक्स प्लस फोर मिलेगा। चेक कर लो एक बार। F माइनस जी चाहिए तो ये क्या होगा, f of x minus g of x होगा। F of x है x plus one minus g of x में दो टर्म्स हैं, ब्रैकेट बना लिया टू एक्स माइनस थ्री, तो ब्रैकेट ओपन करेंगे minus two x minus minus plus हो गया। So this is x plus one minus two x plus three, x minus two x minus x, one plus three four. तो आपके पास आंसर क्या आ रहा है, आपके पास आंसर आ रहा है माइनस एक्स प्लस फोर। इसके साथ आपका ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। क्लियर है सबको? चलो अब इसका लास्ट पार्ट आपसे कहता है कि आप हमको एफ बाई जी बता दो। तो हमने कहा very simple, f by g क्या होगा, f of x divided by g of x.
F of x क्या है आपके पास, x प्लस वन है। जी ऑफ एक्स क्या है आपके पास, टू एक्स माइनस थ्री है, ठीक है। साथ में आप यहाँ पे लिख देंगे प्रोवाइडेड, क्या लिखोगे, प्रोवाइडेड ये जो डिनोमिनेटर है ना, this can not be zero, मतलब x की क्या वैल्यू नहीं हो सकती, x की वैल्यू थ्री बाई टू नहीं हो सकती, क्योंकि अगर x थ्री बाई टू हो गया तो डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाएगा, ये नॉट डिफाइन हो जाएगा। आपको सब कुछ मेक श्योर करना होता है। यही सेम चीज़ हमने पिछले वाले रेंज में किया था, डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता है। तो अगर डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता है तो जिस भी x के लिए वो ज़ीरो हो रहा है उसको गायब करना होता है। So this is your f by g. तो ये तो सिंपल है, अलजेब्रा ऑफ फंक्शंस। अब चलते हैं अपने अगले सवाल पे, that is question number eight. So next question है question number eight, let f is equal to this be a function from z to z defined by f of x is equal to ax plus b for some integers a b. Determine कीजिए a and b की वैल्यू क्या है। एक बार अपन ना इस क्वेश्चन को थोड़ा लिख लेते हैं। हमारे पास f क्या है, हमारे पास f एक फंक्शन है। इस फंक्शन के अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर्स हैं वो कुछ इस तरीके के रखे हुए हैं, ठीक है। ये रहे आपके फंक्शंस। क्लियर है सबको? ओके। अब ये फंक्शन कहाँ से कहाँ की तरफ है? ये फंक्शन आपका z से z की तरफ है और इस फंक्शन को आपने डिफाइन कैसे किया है कि f of x is equal to a x plus b, okay, for some integers a and b. आप हमें a and b की वैल्यू बता दो एग्जाम के लिए, ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो a and b की वैल्यू चाहिए हमको, ठीक है। और इनने हमको ये बता दिया है कि जो फंक्शन है z से z की तरफ जा रहा है और ये फंक्शन के जो कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स हैं ये आपको लिख के दिखा दिए, ठीक है। फंक्शन की डेफिनेशन बताई कि ये, ये ऑर्डर्ड पेयर्स कैसे बने। आपने जब इंटीजर वन लिया तो इसका आउटपुट वन कैसे मिला, उसके लिए डेफिनेशन यहाँ पे लिख के दिखा दिए। बस खुश हो गए हम, हमको ए एंड बी चाहिए ना, तो सुनो ध्यान से सुनो बेटा। ये तो होता है x और इसे कहते हैं एफ ऑफ एक्स, सब जानते हैं इसको। This is x, this is f of x. यदि मेरा x वन है तो ये क्या है जी, एफ ऑफ वन है। एफ ऑफ वन की वैल्यू क्या है, वन है। हम्म, अब एक काम करो आप, मैंने x की वैल्यू ले ली वन, x की वैल्यू मैंने ली वन, यहां रखूंगी तो ये बनेगा एफ ऑफ वन। अब यहां जहां जहां x है वहां पे आप वन रख दो। F of one, f of one क्या है मेरे पास, वन है, तो ये बनेगा one is equal to a plus b.
ठीक है, this is my equation number one. अब क्योंकि मुझे a and b दो वेरिएबल की वैल्यू चाहिए तो मेरे पास दो इक्वेशंस होनी चाहिए। यस और नो? बिल्कुल यस। एक इक्वेशन तो ये रही, अब दूसरी इक्वेशन कैसे मिलेगी? मैम इतने सारे पॉइंट है तो अब इस बार आप x इसको ले लो और ये आ रहा, ये वाला आपका f ऑफ x हो जाएगा। मैंने कहा बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप लोग। तो मैंने x की वैल्यू ले ली टू, तो यहाँ पे मैं रखूंगी f of two is equal to a, x की जगह पे टू, दिस इज b। तो मेरा जो f ऑफ टू है वो क्या बन रहा है, two a plus b. Now what is the value of f of two? ये अगर x मेरा टू है तो ये f ऑफ टू होगा और f ऑफ टू कितना है जी, थ्री। तो यहाँ पे मुझे मिलेगा three. So three is equal to two a plus b and this is my second equation. Simultaneously a and b equation को सॉल्व कर लो एलिमिनेशन मेथड से। यहाँ पे मेरे पास है कि a प्लस बी मेरा वन के बराबर है और यहाँ पे टू ए प्लस बी मेरा थ्री के बराबर है। लगा दो आप एलिमिनेशन मेथड, आपके ये b उड़ गए, a में से टू ए गया तो minus a, this is equal to one minus three is minus two, तो a की वैल्यू आ रही है टू। A की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास, टू आ रही है। अब a की वैल्यू हमारे पास टू आ गई है, अब हम क्या करेंगे, b निकाल लेंगे। A की वैल्यू टू यहां रख दो, आपको b मिल जाएगा। So one is equal to two plus b, तो बच्चे यहाँ से b क्या आ रहा है, one minus two, that means minus one. So a आ रहा है टू और b आ रहा है माइनस वन। सिंपल है ना, आप किसी को भी ले सकते थे, आप इसको x ले लो, इसको f ऑफ x ले लो, दिस इज योर x, ये आपका f ऑफ x, ठीक है, किसी को भी लो, डालो और आंसर निकाल लो। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक या दो मार्क्स में पेपर में आ सकता है। इसको अच्छे से पढ़ो, समझो, एनालाइज करो, स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे चलते हैं। सो आई होप ये क्वेश्चन क्लियर है, पेपर में जरूर आएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नाइन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Let R be a relation from N to N. R आपका एक रिलेशन है एन से एन की तरफ। ये लैंग्वेज में लिखा है, मैथमेटिकली आप इसको कैसे लिखेंगे, R such that N tends to N, या फिर आर हमारा सबसेट है एन क्रॉस एन का, ठीक है। डिफाइंड बाय, कैसे डिफाइन किया है, इस रिलेशन के अंदर एन क्रॉस एन में से आपको कौन से ऑर्डर्ड पेयर्स को उठाना है, आपको उन ऑर्डर्ड पेयर्स को उठाना है जो ए बी टाइप के होंगे, सच दैट आपका ए एंड बी दोनों नेचुरल नंबर के परिवार से हैं एंड इसके साथ आपका जो ए है वो बी स्क्वायर के बराबर है। उन ए एंड बी को एन क्रॉस एन से आप उठाओगे जो ये दो कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, वो सभी ऑर्डर्ड पेयर्स आपके आर के अंदर बैठेंगे। अब इनने पूछा है कि आर द फॉलोइंग ट्रू। अब एक एक करके आपके पास कुछ इक्वेशंस आएंगे, कुछ एक्सप्रेशंस आएंगे, आपको बताना है क्या ये स्टेटमेंट सही है या नहीं और रीजन भी दे दो। मैंने कहा ठीक है।
इनका कहना है कि A A belongs to R for all A that belongs to N. इनका कहना यह है कि फॉर ऑल, फॉर ऑल का मतलब है कि जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं, मैंने क्या कहा, for all A that belongs to N, ये ए का मतलब क्या है, ये ए आर्बिटरी है। मेरे इस नेचुरल नंबर के सेट में, इस नेचुरल नंबर के सेट में जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं उन सब के लिए मुझे मेरे रिलेशन के अंदर कुछ इस तरीके के ऑर्डर्ड पेयर्स मिलेंगे। ऐसा कहना है इस स्टेटमेंट का। क्या कह रहे हैं ये लोग कि जितने भी फॉर ऑल मतलब जितने भी natural number for all A, उन सभी नेचुरल नंबर्स को 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड सो ऑन, सभी नेचुरल नंबर को इनने डिनोट किया है ए से। तो जितने भी नेचुरल नंबर आपके इस एन सेट के अंदर बैठे हैं, क्या उन सब का ऐसा डबलेट डबलेट मुझे आर रिलेशन के अंदर मिलेगा? क्या ए ए बिलोंग करेगा आर में? ऐसा इनका कहना है। तो हम कहेंगे सुनो, आर के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ वो ही ऑर्डर्ड पेयर्स आ सकते हैं जो ये कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। भैया पहला भी नेचुरल, दूसरा भी नेचुरल, साथ में मेरा जो फर्स्ट एलिमेंट है it is the square of second element. अगर मैं इस कंडीशन को देखूं और जो ये डिमांड कर रहे हैं इसको सोचूं तो मैं कहूंगी बेटा ये तो फॉल्स है। क्यों? Without a shadow of doubt इसके अंदर वन वन तो होगा, क्योंकि वन वन इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। वन इज इक्वल टू वन का स्क्वायर, नो डाउट, बिल्कुल ठीक है, वन वन तो मेरा आर में होगा, लेकिन जो टू टू है, this two two is not in R, two two does not belongs to R. Why? क्योंकि किसी भी ऑर्डर्ड पेयर को अगर इस आर रिलेशन के अंदर बैठना है तो उसको ये कंडीशन को फुलफिल करना पड़ेगा। टू टू नाम का ऑर्डर्ड पेयर आर में नहीं बैठ पा रहा है क्योंकि two is not equal to two का square. This is A, this is B, A should be equal to B का स्क्वायर। इस वाले केस में ए बी के स्क्वायर के बराबर था, लेकिन यहां पे मेरा A which is two is not equal to two का स्क्वायर, क्योंकि टू का स्क्वायर तो चार होता है। तो मुझे टू टू नाम का ऑर्डर्ड पेयर इसमें नहीं मिलेगा। Similarly three three, four four, five five, six six, seven seven and so on, ये सब ऑर्डर्ड पेयर्स मुझे मेरे इस रिलेशन के अंदर नहीं मिलेंगे। इसका मतलब जो ये कह रहे थे कि जितने भी नेचुरल नंबर आपके एन सेट में बैठे हैं उन सब का डबलेट आर में होगा, तो आपने कहा नहीं, सिर्फ वन वन होगा, उसके बाद कोई नहीं होंगे, क्योंकि किसी भी ऑर्डर्ड पेयर को अगर आर में बैठना है तो उसको ये कंडीशन होल्ड करनी है।
जो कि two two three three four four hold नहीं कर रहे। इसका मतलब दिस इज फॉल्स, ये झूठ है, ये गलत है। ठीक है, समझे आप लोग इस चीज को पक्का? स्क्रीनशॉट लीजिए। चलो अब इसके सेकंड पार्ट को अपन देखते हैं। सेकंड पार्ट क्या कहता है, वही क्वेश्चन है आपका। आपका जो रिलेशन है बच्चे वो एन से एन की तरफ जा रहा है, आपका रिलेशन है सबसेट है एन क्रॉस एन का। इस रिलेशन के अंदर सिर्फ उन्हीं ऑर्डर्ड पेयर्स को, एन क्रॉस एन में तो बहुत सारे ऑर्डर्ड पेयर्स होंगे, सिर्फ वही ऑर्डर्ड पेयर्स को इसमें बैठने की जगह दी गई है जो ये कंडीशन फुलफिल करे कि पहला दूसरा एलिमेंट नेचुरल नंबर है एंड इसके साथ में जो भी पहला एलिमेंट है it is a square of दूसरा एलिमेंट। बस वो ही ऑर्डर्ड पेयर इस एन क्रॉस एन में से उठ के आर के अंदर आएंगे। ठीक है, अब ये पूछते हैं क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है। ये स्टेटमेंट क्या कहती है कि अगर ए बी आपका आर के अंदर बैठा है, ए बी अगर आपके आर के अंदर बैठा है तो क्या ये इंप्लाई करता है कि बी ए भी आर के अंदर बैठा होगा? इनका ऐसा कहना है कि सुनो, अगर, अगर यहां पे four comma two, four comma two R के अंदर है, कोई भी ऑर्डर्ड पेयर आर के अंदर कब होगा? जब वो इस कंडीशन को फुलफिल करे। मैंने कहा फोर कॉमा टू आर के अंदर है, देखो ना ए मेरा फोर है, बी मेरा टू है, लेकिन उसका स्क्वायर करना, yes they are equal. Four comma two अगर आर के अंदर बैठा है तो क्या ये इंप्लाई करता है कि इसका उल्टा मतलब टू कॉमा फोर भी आपका आर के अंदर बैठेगा? क्या ये ऐसा मैं बोल सकती हूँ, क्या मैं ऐसा क्लेम कर सकती हूँ कि फोर कॉमा टू आर में है तो इसका उल्टा टू कॉमा फोर भी आर में होगा? तो आप कहोगे मैम कोई भी ऑर्डर्ड पेयर आर में तभी हो सकता है जब पहले एलिमेंट इज स्क्वायर ऑफ दूसरा एलिमेंट। दो कब से चार के स्क्वायर के बराबर होने लगा? दिस इज तो फॉल्स, ये तो झूठ है। इसका मतलब क्या है? It does not belongs to R. इसका मतलब ये ऐसा कुछ नहीं होता भैया, जरूरी नहीं है ये तो कि अगर फोर कॉमा टू आर में है तो टू कॉमा फोर भी आर में होगा। देखा आपने अभी अभी टू कॉमा फोर आर में नहीं है, सिर्फ वही ऑर्डर्ड पेयर्स आर में बैठ सकते हैं जो उस शर्त को फुलफिल करे। फोर कॉमा टू, हाँ four is equal to two square है, परंतु two is not equal to four square, तो टू कॉमा फोर आर में नहीं होगा। तो हम ऐसे आंख बंद करके ये नहीं कह सकते कि अगर ए बी आर में है तो उसका उल्टा भी आर में होगा। तो आप कहोगे दिस इज झूठ, ये तो फॉल्स है। रीजन के लिए एग्जाम्पल दे देना, ठीक है, क्लियर है सबको? चलो अगला, इसी क्वेश्चन में मेरा जो आर रिलेशन है वो एन से एन की तरफ जा रहा है। Relation is a subset of N cross N. इस एन क्रॉस एन में अनंत ऑर्डर्ड पेयर होंगे, परंतु रिलेशन के अंदर वो ही ऑर्डर्ड पेयर्स आके बैठ सकते हैं जिसका पहला दूसरा एलिमेंट नेचुरल नंबर के परिवार में है एंड पहला element is a square of दूसरा एलिमेंट। तो ये हमसे पूछ रहे हैं कि सुनो भाई, अगर ए बी आर में है, बी सी आर में है, तो क्या ए सी आर में होगा? मैंने कहा अच्छी बात है, सोचते हैं हम। इफ ए कॉमा बी मेरा आर के अंदर बैठा है, ठीक है, सपोज कर लो आप four comma two belongs to R, या फिर कुछ और एग्जाम्पल लो। इनने क्या बोला कि ए बी आर में है, बी सी आर में है, तो क्या मैं ऐसा कह सकती हूं कि ए सी भी आर में होगा? क्या मैं ऐसा कह सकती हूं, क्या ये ट्रू है? मैंने कहा सुनो, ये दोनों अगर आर में है तो ये आर में कैसे बैठे? इनने उस कंडीशन को फुलफिल किया होगा। अगर ए बी आर में है तो इसने तो डेफिनेटली इंप्लाई किया होगा कि A equal to B square है। अगर बी सी आर में बैठा है तो यार ऐसे तो नहीं बैठ गया होगा, उसने कंडीशन को फुलफिल किया होगा कि B equal to C square है। जब ए बी के स्क्वायर के बराबर है, बी सी के स्क्वायर के बराबर है, अगर आपने ऐसा एक भी एग्जाम्पल सोच लिया जो आपको ये दिखा दे कि A is not equal to C square, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगी। ठीक है, चलो कुछ एग्जाम्पल सोचते हैं। आप लोग कुछ एग्जाम्पल सोचो और मुझे बताओ, मैं भी कुछ एग्जाम्पल सोचती हूँ। सपोज कीजिए कि हमने एक पेयर ले लिया, कैसा पेयर ले लें अपन, सिक्सटीन कॉमा फोर, और एक ले लो आप फोर कॉमा टू। I think ये वैलिड है, है ना। ये मेरा ए कॉमा बी हो गया and this is my B comma C. ठीक है बच्चे, इसका दूसरा इसका पहला सेम होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द कंडीशन, उस कंडीशन के हिसाब से एग्जाम्पल बनाना है आपको। तो यस, 16 is equal to 4 का square and 4 is equal to 2 का स्क्वायर। तो क्या ए मेरा सी के स्क्वायर के बराबर होगा? ए क्या है? 16। क्या 16 2 के स्क्वायर के बराबर है? नहीं। इसका मतलब एक एग्जाम्पल भी अगर आपने झूठा दिखा दिया ना, फॉल्स करा दिया जिसने स्टेटमेंट को, तो स्टेटमेंट विल बी फॉल्स। क्या किया मैंने? मैंने ये कहा यहाँ पे कि बच्चे ये लोग कह रहे हैं कि ए बी मैडम आर के अंदर बैठा है, तो हमने कहा अच्छा ए बी आर के अंदर है, चलो एग्जाम्पल लेते हैं। हमने कहा ठीक है सिक्सटीन कॉमा फोर होगा, सपोज वो एग्जाम्पल, दोनों नेचुरल नंबर है और उस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, सिक्सटीन इज इक्वल टू फोर का स्क्वायर। ठीक है, बी सी भी मैम आर के अंदर है, तो ठीक है फोर कॉमा टू, क्योंकि इसका दूसरा इसका पहला सेम होना चाहिए, तो फोर कॉमा टू दोनों नेचुरल नंबर है और कंडीशन भी फुलफिल कर रहा है, चार इज इक्वल टू दो का स्क्वायर, परंतु sixteen is not equal to two का स्क्वायर, टू का स्क्वायर तो चार होता है। इसने क्या इंप्लाई किया? इसने ये इंप्लाई किया कि sixteen comma two does not belongs to R. इसका मतलब ए बी आर में, बी सी आर में तो जरूरी नहीं है कि ए सी भी आपका आर में होगा, वो हो भी सकता है भैया, नहीं भी हो सकता है। और अगर नहीं का एक एग्जाम्पल भी आ गया तो हम कह देंगे जो ये लोग कह रहे हैं ना कि इंप्लाई करता है, तो दिस इज फॉल्स।
इंप्लाई करता है मतलब हमेशा ऐसा होगा। हमने तो एग्जाम्पल दे दिया, देखो नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या, दिस इज फॉल्स, ये गलत है। क्या ये ट्रू है? नहीं, ये गलत है। आपने यहाँ पे एग्जाम्पल भी दे दिया। आई होप ये क्वेश्चन क्लियर है। पता है ये जो रिलेशन आप देख रहे हो ना, ऐसा A A belongs to R, A B R में है तो बी ए बी आर में होगा, ए बी आर में है, बी सी आर में है तो ए सी बी आर में होगा। ये जो स्टेटमेंट्स इनने लिखी है ना, they are basically talking about reflexive, symmetric and transitive relations जो आप लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे, ठीक है। नाम यहाँ नहीं बताया है लेकिन कंडीशंस बता दी हैं, ठीक है। अभी स्ट्रेस नहीं लेना है, अभी तो बस एग्जाम्पल देके बता देना क्या सही है या गलत है। तो देखा जाए अगर ध्यान से तो आई थिंक तीनों ही आपके फॉल्स आए हैं, तीनों ही ट्रू नहीं आए, ठीक है। चलिए जी आगे देखते हैं अगला सवाल। Let A is equal to this, B is equal to this, F आपके पास फंक्शन है, are the following statements true, ये आपको बताना है। हमने कहा कोई समस्या नहीं है। हमारे पास A सेट है क्या? A सेट के अंदर हमारे पास चार एलिमेंट है, हमने वो चार एलिमेंट रख लिए। B सेट के अंदर हमारे पास एलिमेंट्स हैं 1, 5, 9, 11, 15, 16, ठीक है। F जो है उसके अंदर कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स हैं 1 5, 2, 9, 3, 1 और उसके बाद में क्या है 4, 5 और फिर आपके पास है 2, 11। अब ये पूछ रहे हैं कि are the following true. F is a relation from A to B. A set है, बी सेट है, एक पाँच नौ ग्यारह पंद्रह सोलह। एफ के अंदर कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स है 1 5 2 9 3 1 4 5 2 11। इनका कहना है क्या एफ रिलेशन है ए से बी, क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है? तो देखो इनका कहना है कि F is a relation from A to B. सुनो, हम जानते हैं कि अगर एफ को ए से बी का रिलेशन होना है तो भैया एफ को सबसेट होना है ए क्रॉस बी का। अगर एफ को रिलेशन होना है, अगर एफ को रिलेशन होना है ए से बी की तरफ, तो भैया F should be subset of A cross B. यानी ए क्रॉस बी में जो ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे उसके ही ऑर्डर्ड पेयर्स मेरे एफ में होने चाहिए। अगर ए क्रॉस बी के ऑर्डर्ड पेयर्स मेरे को एफ में नजर आ जाते हैं, मतलब F is a subset of A cross B, then F is a relation from A to B. तो मैं इस एफ के अंदर रखे ऑर्डर्ड पेयर्स को चेक कर लूंगी। मैंने पहला ऑर्डर्ड पेयर देखा 1 5, क्या ए से बी की तरफ 1, 5 ऑर्डर्ड पेयर मिलेगा? 1, 5, हाँ मिलेगा। 2 9, क्या ए से बी की तरफ 2, 9 ऑर्डर्ड पेयर मिलेगा? हाँ जी मिलेगा 2, 9। 3, 1, ए से बी में 3, 1 मिलेगा? यस। 4, 5, 4, 5 मिलेगा? यस। 2, 11, 2, 11 मिलेगा? यस। तो आप यहाँ पे लिखेंगे क्लियरली, मैथ्स में सबसे प्यारा शब्द Clearly we know that, hence proof, है ना, सही है। चलो आप भी बताना आपको मैथ्स में कौन सा शब्द ज्यादा अच्छा लगता है। सो क्लियरली आप समझ में आ रहा है, clearly F is a subset of A cross B, therefore F is a relation, F is a relation from A to B, क्योंकि सबसेट है भैया, उसी में से उठाया है आपने, तो रिलेशन भी होगा। So F is a relation from A to B. तो yes it is true. Are the following statements true? Yes, ये तो ट्रू है, इट इज ट्रू, एकदम सच कहा इनने। अब इसका सेकंड पार्ट देखो। सेकंड पार्ट कहता है कि F is a function from A to B. अगर F को A से B के तरफ का फंक्शन होना है तो बस इसको दो कंडीशन को याद रख लेना है। कंडीशन नंबर वन, A से B की तरफ जाने में पहले सेट का यदि कोई एलिमेंट सिंगल रह गया, इस बेचारे का कोई कनेक्शन ही नहीं हुआ, इस बेचारे का कोई इमेज ही नहीं हुआ, ये बेचारा किसी का प्री इमेज नहीं बन पाया, ये अकेला रह गया, इन शॉर्ट सिंगल रह गया, तो ये फंक्शन में ये फंक्शन नहीं होगा। If any element from your first set is empty, empty मतलब अकेला रह गया, ये मत सोचो, सिर्फ इतना सुनो, अगर पहले सेट का कोई भी एलिमेंट सिंगल रह गया, अकेला रह गया, तो वो फंक्शन में नहीं जा पाएगा, तो वो फंक्शन नहीं होगा। इसके बाद नेक्स्ट कंडीशन, अगर पहले सेट से एक एलिमेंट की दो दो इमेज हो गई, ठीक है, एक एलिमेंट की दो इमेज नहीं होना चाहिए, ना एलिमेंट का और ना ही किसी भी चीज में। सो, एक इंसान का एक इमेज होना चाहिए, यूनिक इमेज, राइट। अगर किसी पहले सेट से आपको ऐसा डायग्राम मिल गया कि एक एलिमेंट की दो दो इमेज आ रही है, तो भी ये फंक्शन नहीं है, दोनों कंडीशन होगी तो भी फंक्शन नहीं है, इन दोनों में से कोई एक कंडीशन होगी तो भी फंक्शन नहीं है। अब हमको चेक करना है क्या एफ मेरा फंक्शन है ए से बी की तरफ, क्या ये बात सच है, ट्रू है। मैंने कहा ठीक है, डायग्राम बना लेते हैं। This is a set A, this is a set B. A से B की तरफ चेक करना है। सेट A में एलिमेंट्स है one two three four, set B में एलिमेंट्स है one five nine eleven fifteen sixteen. Check करो, चेक करो, चेक करो, one two three four, one five nine eleven fifteen sixteen. Okay, अब F के अंदर कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स है, मतलब कनेक्शंस करो। वन का कनेक्शन फाइव से, ठीक है, टू का कनेक्शन नाइन से, ओके जी, थ्री का कनेक्शन वन से, ओके, चार का कनेक्शन पांच से, नो प्रॉब्लम, टू का कनेक्शन ग्यारह से, हो गई प्रॉब्लम। ऑल्दो सारे ए के एलिमेंट्स की इमेज है, परंतु यूनिक इमेज नहीं निकली। आप देख सकते हैं f is a function from A to B. No, it is not a function from A to B. Why? Because two that belongs to set A corresponds to या फिर has Two images. भैया इसकी तो दो दो शक्लें निकली, दो दो इमेजेस निकली, इट हैज टू इमेजेस। कौन कौन? नाइन एंड इलेवन। इसकी दो इमेज है जिसके वजह से ये फंक्शन नहीं है। यदि ऑर्डर्ड पेयर्स, दो डिफरेंट ऑर्डर्ड पेयर्स के पहले एलिमेंट सेम हो जाते हैं तो भी वो फंक्शन नहीं होता। क्यों? क्योंकि उनकी दो इमेजेस आ जाती है। तो अगर दो इमेजेस हैं, it is not a function, एक का दो नहीं हो सकता। ठीक है, चलिए जी आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि let f be the subset of Z cross Z defined by this, is f a function from Z to Z? Justify your answer. आप इस क्वेश्चन को रीड करो, कॉपी में सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर अपन स्टार्ट करेंगे। तो क्या कह रहा है ये क्वेश्चन आपसे कि f is the subset of Z cross Z। F क्या है? It is a subset of Z cross Z। ठीक है, defined by f is equal to, f के अंदर कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स हैं, f आपका सबसेट है Z cross Z का, और f के अंदर कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स है एक A B comma A plus B type के, such that A comma B belongs to Z। ठीक है, इस तरीके के ऑर्डर्ड पेयर्स हैं आपके पास F के अंदर। Is f a function from Z to Z? अब ये पूछ रहे हैं क्या f आपका फंक्शन है Z to Z, ये आप हमें बता दो। F सबसेट है Z cross Z का, मतलब f तो एक रिलेशन है। अब क्या ये रिलेशन फंक्शन है, ये आपको सोच के बताना है। तो आप कहोगे यार कोई फंक्शन कब होता है? कोई फंक्शन तब होता है जब पहले सेट का कोई एलिमेंट खाली ना छूटे, सबके लिए कनेक्शंस हो, सबके कनेक्शंस हो, और पहले सेट से एक का दो नहीं होना चाहिए। अगर कोई खाली छूट गया पहले सेट में तो भी फंक्शन नहीं है, अगर पहले सेट से एक का दो हो गया तो भी फंक्शन नहीं है। हमने कहा अच्छा जी, तो हमको बस यही दो चीजें चेक कर लेनी है, इसमें क्या हो रहा है। तो हम ना एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। हमने एग्जाम्पल लिया कि एक काम करो, ए बी हमारे जेड को बिलोंग कर रहे हैं ना, हमने एक एग्जाम्पल लिया ट्वेल्व, मेरा ए हो गया, ठीक है, ए मैंने ट्वेल्व लिया, बी मैंने एट लिया, चलो बी मैंने टू ले लिया, हटाओ, ए मैंने सिक्स ले लिया, बी मैंने टू ले लिया। ये इंटीजर को बिलोंग करता है, यस ये भी इंटीजर को बिलोंग करता है। तो अगर मैं इसका ऑर्डर्ड पेयर बनाऊं तो इसका ऑर्डर्ड पेयर क्या होगा, एफ के अंदर मुझे क्या मिलेगा, A B six into two twelve, और दूसरा क्या सिक्स प्लस टू एट, ऐसा ऑर्डर्ड पेयर मिल रहा है। अब ऐसे क्योंकि मेरे जो ए एंड बी है इंटीजर को बिलोंग करता है, तो अगर मान लो मैंने ए माइनस सिक्स ले लिया, मैंने बी माइनस टू ले लिया, तो क्या हो रहा है, पहला ऑर्डर्ड पेयर क्या होगा, A into B minus six into minus two twelve, फिर a plus B है तो इनको ऐड करो, minus six minus two minus eight. आप ऐसा कुछ देख रहे हो। ऐसे तो बहुत सारे ऑर्डर्ड पेयर्स बन सकते हैं, मैंने ना सिर्फ ये दो एग्जाम्पल लिए, ठीक है, मैंने दो ऑर्डर्ड पेयर्स बनाए। मैं क्या देख रही हूँ, मैं ये देख रही हूँ कि दोनों का पहला एलिमेंट सेम है, दो डिफरेंट ऑर्डर्ड पेयर्स के एलिमेंट सेम है, फर्स्ट एलिमेंट सेम है। और हम जानते हैं अगर किसी भी रिलेशन को फंक्शन बनना है ना, तो no two distinct ordered pair should have same first element. यहाँ पे इसका भी पहला एलिमेंट बारह है, इसका भी पहला एलिमेंट बारह है। अगर आप इसका डायग्राम बनाने जाओगे ना तो आप ये पाओगे कि बारह आठ से भी कनेक्टेड है, बारह माइनस एट से भी कनेक्टेड है, बारह की दो दो इमेजेस हैं, ट्वेल्व की दो दो इमेजेस हैं, सिंगल एलिमेंट मैनी इमेजेस, एक का दो हो रहा है यहाँ पे, एक का दो हो रहा है, मतलब this can not be a function. So this is not a function. Example के लिए आप ऐसे ही लिख देना, एग्जाम्पल लिया हमने कि let let this and this, ऐसा केस है, ठीक है। A belong a equal to six belongs to integer, b equal to two belongs to integer, a equal to minus six belongs to integer, b is equal to minus two belong to integers. यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इस वाले केस में हमको क्या मिल रहा है, ऑर्डर्ड पेयर हमको ये मिल रहा है यहाँ पे कि फॉर ट्वेल्व इमेज ऑफ ट्वेल्व, इन दो एग्जाम्पल से आपने क्या देखा कि जो इमेज है, इमेज ऑफ ट्वेल्व वो क्या आ रहा है, image of twelve is not unique, image of twelve is not unique, ठीक है, दो दो इमेजेस आ रही है, इसका मतलब this is not a function. तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल लेके यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। आपके पास ये फंक्शन था, आपको प्रूव करना था क्या ये फंक्शन है या नहीं। तो मैंने कहा डेफिनेशन क्या है, एफ सबसेट है जेड क्रॉस जेड का, एफ के अंदर ऐसे ऑर्डर्ड पेयर्स है, A B belongs to Z, ठीक है, A B and A plus B. तो मैंने एग्जाम्पल लिए, मैंने कहा चलो ए मेरा सिक्स है, बी मेरा टू है, दोनों इंटीजर को बिलोंग करता है, इसके लिए ऑर्डर्ड पेयर बनाया। तो पहला एलिमेंट बारह कॉमा आठ आ रहा है। फिर एक एक और एग्जाम्पल मैंने इसी में लिया, माइनस सिक्स माइनस टू दोनों इंटीजर्स हैं, तो minus six into minus two twelve हो जाएगा, minus six minus two minus eight हो जाएगा। So minus twelve comma sorry six into two क्या हो गया twelve, and minus six minus two क्या हो गया माइनस एट। हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पे हमारे पास अगर मैं इसका फंक्शन बनाती हूँ तो मैं देख रही हूँ कि बारह कॉमा आठ आ रहा है और बारह कॉमा माइनस आठ आ रहा है, एक बारह की दो दो इमेजेस आ रही है, इसका मतलब this is not a function, image of twelve is not unique, therefore it is not a function. तो इस एग्जाम्पल से हमने ये चीज़ बता दी, ठीक है। I hope ये एग्जाम्पल इलेवन क्लियर है, बस एग्जाम्पल ले लो, समझा दो, काम खत्म हो जाएगा इस क्वेश्चन का, राइट। चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। So question number twelve, last question है miscellaneous exercise का। क्या कहता है ये क्वेश्चन, आराम से रीड करो और सॉल्व करने की कोशिश करो। Let A is equal to a set. हमारे पास कोई सेट है ए जिसके अंदर एलिमेंट्स रखे हैं nine, ten, eleven, twelve, thirteen, okay. And let F such that a tends to n be defined by f of n is equal to highest prime factor of n. F of n के अंदर क्या है बच्चे? Highest prime factor of n है, ठीक है, highest prime factor of n। आपको फाइंड करना है रेंज ऑफ f। आपको इस f की क्या चाहिए? रेंज चाहिए। तो ठीक है, हम क्या करेंगे, f के अंदर ऑर्डर्ड पेयर्स बना के रख देंगे। ऑर्डर्ड पेयर्स में जो भी सेकंड एलिमेंट होंगे उन सब का जो सेट होगा that is known as range. ठीक है, चलो जी, अब इनके ऑर्डर्ड पेयर हम कैसे बनाएंगे आप वो देखिए। इनने क्या कहा है, अब ये ऑब्वियस है कि जो आप ये n ले रहे हो ना, क्योंकि आपका फंक्शन a से n की तरफ जा रहा है, तो जो आप इस फंक्शन में इनपुट करोगे वो कहाँ से करोगे, सेट a से करोगे। तो आप सबसे पहले यहाँ पे डालेंगे 9, तो 9 में जो हाईएस्ट प्राइम फैक्टर होगा वो आपको यहाँ पे एज अ आंसर लिखना है। तो आओ जरा 9 के हम फैक्टर्स निकालते हैं। तो ये रहा 9, 3 3 ज़ा 9, 3 1 ज़ा 3। तो इसके प्राइम फैक्टर में क्या मिल रहा है आपको, 3, राइट, 3 इंटू 3 मिल रहा है। तो इन दोनों में सबसे बड़ा कौन है? मैम कैसी बात कर रहे हो, दोनों ही तो 3 है। तो यस, तो यहाँ पे हाईएस्ट प्राइम फैक्टर क्या है जी, 3 ही है। सो एफ ऑफ 9 का आंसर क्या आएगा, 3 आएगा। इसी तरीके से हम दूसरा इनपुट करेंगे दैट इज 10, तो एफ ऑफ 10 हमको क्या मिलेगा, highest prime factor of 10। ठीक है, यहाँ पे एफ ऑफ 10 का आउटपुट क्या होगा, highest prime factor of 10। तो अब हम लोग जाके 10 के फैक्टर्स निकालेंगे। तो चलिए जी 10 के फैक्टर्स निकालते हैं। सो दिस इज 2 5 ज़ा 10, 5 1 ज़ा 5। तो इसके प्राइम फैक्टर में आपको 2 और 5 मिल रहा है। अब इन दोनों में से जो हाईएस्ट है, जो सबसे बड़ा है, वो आपको एज अ आउटपुट लिखना है एफ ऑफ 10 का। तो यहाँ पे आप आंसर क्या लिखेंगे जी, यहाँ पे आप आंसर लिखेंगे 5। इसके बाद, इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास 11। ओके, 11 आपने इनपुट किया तो आउटपुट में क्या मिलेगा, हाईएस्ट प्राइम फैक्टर ऑफ 11। तो चलिए जी 11 के फैक्टर्स निकालते हैं अपन। तो अगर 11 के फैक्टर्स निकालोगे ना तो बच्चा क्या ही मिलेगा आपको, 11 वन ज़ा 11, आउटपुट आपको 11 ही मिलेगा। ठीक है, ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास एफ ऑफ 12। अब हमको 12 में इसका आउटपुट देना है, तो एफ ऑफ 12 क्या होगा, highest prime factor of 12। तो चलिए जी 12 के फैक्टर्स लेते हैं अपन। तो यहाँ पे हमने लिखा 12, दिस इज 2 6 ज़ा 12, प्राइम फैक्टर्स लिखते हैं यहाँ पे, 2 6 ज़ा 12, 2 3 ज़ा 6, 3 1 ज़ा 3।
यही आ रहा है ट्वेल्व के प्राइम फैक्टर्स। तो इन प्राइम फैक्टर्स में से जो सबसे बड़ा है that is the output of f of twelve. तो एफ ऑफ ट्वेल्व का आंसर क्या है, तीन है। फिर आ जाओ लास्ट क्या है आपके पास, एफ ऑफ थर्टीन। तो एफ ऑफ थर्टीन क्या होगा, चलिए जी थर्टीन के फैक्टर्स लेते हैं। थर्टीन का फैक्टर लोगे बच्चे तो आपको थर्टीन ही मिलना है, ठीक है, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन ओनली। तो यहाँ पे एफ ऑफ थर्टीन क्या होगा, highest prime factor of thirteen. तो highest prime factor of thirteen क्या आ रहा है जी, थर्टीन ही आ रहा है। तो हमने क्या सीखा था, हमें ये पता है कि यहाँ पे जो हम ऑर्डर्ड पेयर बनाने जा रहे हैं तो उस ऑर्डर्ड पेयर में क्या होता है, अगर यहाँ पे लिखा है x तो इधर होता है f ऑफ x, ठीक है। तो अगर यहाँ पे लिखा है क्या नाइन, तो यहाँ पे क्या होगा f of nine. F of nine क्या है आपके पास, थ्री। इसके बाद नेक्स्ट क्या है बच्चे, टेन कॉमा फाइव। अगला क्या है इलेवन कॉमा इलेवन। इसके बाद क्या है ट्वेल्व कॉमा थ्री। इसके बाद में क्या है थर्टीन कॉमा थर्टीन। तो ये आ रहे हैं आपके पास f के ऑर्डर्ड पेयर्स। अब इन ऑर्डर्ड पेयर्स में जो आपके सेकंड एलिमेंट्स हैं विदाउट रिपीटेशन, उनका सेट आपको रेंज देता है। तो यहाँ पे जो रेंज ऑफ f होगी, रेंज ऑफ f वो क्या होगा जी, थ्री फाइव इलेवन थर्टीन। क्योंकि थ्री को दो बार लिखने का कोई मतलब नहीं है, सेट में रिपीटेशन का कोई मतलब होता है क्या, कोई मतलब नहीं होता। तो हमारे पास रेंज क्या आ रहा है इसका, हमारे पास इसका रेंज आ रहा है three five eleven thirteen, that's it. इसके साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपने उड़ा दिया है। I wish कि ये क्वेश्चन क्लियर है, किसी को कोई समस्या नहीं है। जैसा जैसा डेफिनेशन दे रहे हैं उस डेफिनेशन को फॉलो करते जाओ। एक सेट ए दिया था, कह रहे थे कि एफ जो है ए से एन की तरफ जा रहा है, ओके, और एफ ऑफ एन क्या है, highest prime factor of n है। तो आपको ये जो एन उठाना है ये इनपुट है, इनपुट आप कहाँ से उठाएंगे, सेट ए से उठाएंगे। आपने जब यहाँ पे नाइन इनपुट दिया तो इसका आउटपुट क्या है आएगा, इसका आउटपुट आने के लिए आपको ये लाइन के थ्रू जाना है, highest prime factor of nine, highest prime factor क्या है तीन। इसी तरीके से आपने हर एक इनपुट के लिए इसका आउटपुट निकाला, आपने ऑर्डर्ड पेयर्स बना दिए, रेंज बताना था, रेंज क्या होता है ऑर्डर्ड पेयर्स में जो भी सेकंड एलिमेंट्स होते हैं विदाउट रिपीटेशन उनका set forms a range. That's it, question हो जाता है complete. So I think chapter number two की miscellaneous exercise ना आपको काफ़ी सिंपल लगी होगी। इसके साथ हम chapter 2 को पूरे तरीके से अपनी बुक एनसीईआरटी से कंप्लीट कर चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियोस में हम chapter 2 के एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे, वन शॉट रिवीजन वीडियो आप लोगों के लिए आएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो होगा, उन सबको अच्छे तरीके से देखिएगा, आपका चैप्टर नंबर 2 एकदम अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा एग्जाम के लिए।
इसके साथ स्टूडेंट्स, अगर कभी भी आपको कोई भी वीडियो लेक्चर फाइंड करने में प्रॉब्लम जाए ना, तो आप याद रखिएगा Magnet Brains की वेबसाइट है। आप वेबसाइट पे जाइए, अपने क्लास को सिलेक्ट कीजिए, फिर आपके क्लास में जो भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हो उस सब्जेक्ट को जाके सिलेक्ट कर लो। देन उस सब्जेक्ट से रिलेटेड चैनल पे जितने भी वीडियोस अवेलेबल है ना, वो सब कुछ आपको प्रॉपर फॉर्मेट में अरेंज मिल जाएगा। आपको जो भी पढ़ना है बस उसकी लिंक पे कर देना क्लिक और हम टीचर्स मिल जाएंगे आपको पढ़ाते हुए। इसके साथ स्टूडेंट्स पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ।